Hey everyone, welcome back to Mamta fashion studio. तो गाइस, आज के वीडियो में हम जो sleeve design बनाएंगे उसको आप अपने ट्राउज़र पर भी बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। मैंने इसको स्लीव पर बनाया है अपने। तो सबसे पहले मैंने ये बुकरम का पीस लिया है जिसकी लेंथ फाइव इंचेस और विड्थ फोर एंड हाफ इंचेस है। सेंटर से इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और नीचे से वन, वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव या वन एंड हाफ इंचेस पर निशान लगा लेंगे। उसके बाद इस निशान की लेंथ जो है वो मैं थ्री इंचेस रखूँगी और एक इस तरीके का शेप जो है वो हम बनाकर ड्रॉ कर लेंगे। और एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसका भी निशान लगा लिया। अब इसको हम कर देंगे कट, एक्स्ट्रा मार्जिन को भी, और इसको कपड़े पे पेस्ट कर लेंगे। अब मैंने एक और फैब्रिक ले लिया है जिसकी जो लंबाई है साढ़े तेरह इंचेस और इसकी विड्थ जो है वो एट इंचेस है। इसके पीछे मैंने फ्यूज़ पेपर अटैच किया हुआ है। सेंटर से इसको इस तरीके से हम फोल्ड कर देंगे। उसके बाद एक और बार फोल्ड करेंगे। ये देखिए क्रीज बना लिया मैंने अच्छे से। यहाँ पे हम जो डिज़ाइन बनाएंगे उसका शेप ड्रॉ करेंगे। तो पहले वन एंड हाफ इंचेस पर निशान लगा लूँगी इस तरीके से। ये देखिए निशान को मिला लेंगे, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद सेंटर से हाफ इंच, पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना लेना है मुझे, टोटल हाफ इंचेस हो जाएगा। उसके बाद एक एक इंचेस का मार्जिन देते हुए निशान लगाना है हमें। ये देखिए, और जो लाइंस हम का गैप है वो मैं पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना ले रही हूँ। ये स्टिच करने के बाद वो गैप जो है हाफ इंचेस का हो जाएगा। ये देखिए, तो इस तरीके से फाइव लाइंस ड्रॉ करेंगे हम टोटल। थ्री मैंने वन साइड कर लिया है। ये देखिए दूसरी साइड भी सेम पेस्ट कर लिया है। अब इसको इस तरीके से डार्क कर दूंगी मैं और यहीं पे हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो हमें यहाँ से सिलाई नहीं लगानी गाइस, हमें यहाँ नीचे जो शेप ड्रॉ की है उससे करनी है। ये देखिए, तो इसी तरीके से लगा लूँगी मैं। जितने भी हमने ये मार्क लगाए हैं ना, सबको हम इसी तरीके से स्टिच कर लेंगे। ये देखिए, तो मैं आप ना चाहे ना तो ये शेप ना आप पूरे में भी लगा सकते हैं। मैंने ओनली फाइव लगाई है जो कि हमारा फ्रंट में आ जाएगा। बस आप साइड्स में और भी ले सकते हैं। अब इसके कपड़ा जो है आपको ध्यान से काटना है, पूरा ना कटने पाए, और अच्छे से कट लगाना है ताकि फोल्ड भी अच्छे से हो जाए। ये देखिए, तो अब मैं इसको फोल्ड कर दूँगी गाइस, मैंने इसको फोल्ड करके आयरन कर लिया है, ये देखिए। अब इसको हम साइड में रख लेंगे। मैंने स्लीव का फैब्रिक ले लिया है अपना। स्लीव के फैब्रिक की जो लेंथ है वो एट इंचेस है। इस तरीके से इसको फोल्ड कर लेंगे और सेंटर में एक कट लगाएंगे, या फिर आप क्रीच भी बना सकते हैं या चौक से भी निशान लगा सकते हैं अगर आपको कट नहीं लगाना है तो। अब जो हमने शेप कट करा था और उसको पेपर पे कपड़े पे पेस्ट किया था, उसको मैं भी इस तरीके से सेंटर में क्रीच बनाएंगे और एक कट लगाएंगे और उसको स्लीव के सीधे पार्ट पर रखेंगे। एक पिन लगा दूंगी ताकि ये हिले ना। और अब जो हमारी ये इसकी शेप है उस शेप में हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, आप ना यहाँ पे और, और भी कोई शेप बनाकर ड्रॉ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो। ये देखिए, एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दिया है, सेंटर में एक कट लगा दिया। अब इसको इस तरीके से कर देंगे हम फोल्ड। इस स्लीव में ना मैंने लेस का यूज़ नहीं किया है, आप कर सकते हैं कॉन्ट्रास्ट कलर की लेस का यूज़। ऊपर से एक और सिलाई लगाई है मैंने, इस सिलाई को हम बाद में नहीं निकालेंगे। ये देखिए, उसके बाद हमारा तुरपाई का काम रह जाएगा जो आपको करना है। अब जो हमने नीचे का बनाकर रेडी किया था बॉर्डर, हम उसको लगाएंगे। तो इस तरीके से हमें लगाना है इसको कि हमारा बैक पार्ट जो है वहाँ पे भी फिनिशिंग आए अच्छे से। ये देखिए, तो पहले पीछे से मैं इसको अटैच कर दे रही हूँ, उसके बाद आगे की तरफ से कर लेंगे। तो बैक पार्ट से भी अटैच हो गया है, फ्रंट से कर लेंगे। ऐसी ना स्लीव की, ट्राउज़र की और नेक डिज़ाइंस की आपको और भी वीडियो मिल जाएंगी, डिस्क्रिप्शन में आपको उनका लिंक भी मिल जाएगा। तो अब फ्रंट वाले साइड से हम इसको फोल्ड कर देंगे। इससे क्या होगा, हमारा फिनिशिंग में फोल्ड होगा, इसीलिए हमने पहले बैक पार्ट का फोल्ड कर दिया था। ये देखिए गाइस, ये जहाँ पे मैं फोल्ड करके सिलाई लगा रही हूँ ना, आप चाहें तो यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट कलर का कोई भी लेस लगा सकते हैं या गोल्डन कलर का। इसमें जिस तरीके की ये बूटी बनी हुई है ना रेड कलर का, आप वैसा लेस भी लगा सकते हैं और बीड्स भी आप रेड कलर का यूज़ कर सकते हैं। मैंने वाइट कलर का ही यूज़ किया है। तो एक्स्ट्रा कपड़ा मैंने कट कर दिया। अब इसके सेंटर में जो गैप है इसको फिल करेंगे हम। तो यहाँ पे मैं ना दो बीड्स लगाऊंगी छोटे छोटे। अगर आपके पास बड़े हैं तो आप एक एक लगा सकते हैं, बाकी मैंने यहाँ पे दो लगाए हैं क्योंकि हाफ इंचेस तक का ये गैप हो गया था, इसीलिए मुझे यहाँ पे दो लगाने पड़े। ये देखिए, तो इसी तरीके से ना गाइस मैं ये लगा लूँगी पूरे में जितना भी हमारा गैप है। मैंने आपको बताया था जैसे कि हम इसको पूरे में भी कर सकते हैं, बट मैंने सिर्फ फ्रंट फ्रंट पर ही ये डिज़ाइन रखा हुआ है, साइड्स में मैंने नहीं रखा है ताकि हमारा यहाँ से अच्छे से स्टिच हो जाए। ये देखिए, तो इसी तरीके से मैंने इसको भी लगा लिया है। तो गाइस स्लीव का जो मेरा डिज़ाइन है वो बनकर रेडी हो गया है। ये देखिए कैसा लगा आपको comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को subscribe करें। सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली videos की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो guys thank you, thanks for watching.